लंबे समय से नियमितीकरण के लिए संघर्ष कर रहे विद्युत संविदा कर्मियों को अब कांग्रेस ने अपना समर्थन दिया है। प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के प्रवक्ता अवनीश बुंदेला ने सरकार पर आरोप लगाया कि जोखिमपूर्ण कार्य करने वाले विद्युत विभाग के कर्मियों के साथ भाजपा सरकार खिलवाड़ कर रही है और दुर्घटना के शिकार सैकड़ों मृतकों के परिजनों को अब तक अनुकंपा नियुक्तियां नहीं मिली हैं। उन्होंने प्रदेश सरकार से मांग करते हुए कहा कि प्रदेश के 6000 संविदा विद्युत कर्मचारियों को नियमित किया जाए, साथ ही जिन 200 लोगों की सेवा के दौरान मृत्यु हुई है उनके परिजनों को अनुकंपा नियुक्ति का लाभ मिले। अवनीश बुंदेला ने कहा कि विद्युत विभाग निरंतर चलने वाला विभाग है। इस विभाग में नियमित अधिकारी कर्मचारियों की बहुत ज़्यादा कमी है, लेकिन फिर भी bjp सरकार 6000 पढ़े लिखे संविदा अधिकारियों कर्मचारियों को अल्प वेतन भोगी संविदा के रूप में रखे हुए हैं, जो सरासर शोषण और अत्याचार है।
सर, हमारी मांग इतनी सी है कि ये जो 6000 लोग हैं, सबसे पहले तो इसमें 200 लोग मारे गए हैं, उनके परिवार बेघर हो चुके हैं। क्योंकि आप देखें नौकरी पाने वाले जितने भी लोग रहे होंगे वो सब 40 के आसपास रहेंगे, तो मतलब उनका परिवार, मुझे लगता है आज की तारीख में उनके बच्चे स्कूल भी पार नहीं किए होंगे। सबसे पहले हमारी मांग है कि इनको आप अनुकंपा नियुक्ति दें और जो मारे गए उनके परिवारों के जीवन यापन, उनके जीवन को सुचारू रूप से चल सके उसकी आप व्यवस्था, अगर उनके घर में कोई उनकी पत्नी है या भाई है, कैसे भी आप उनको अनुकंपा नियुक्ति दें, उनको बीमा का पैसा दें, ये हमारी मांग है। सबसे बड़ी बात, जो आपने वादा किया था, वादा हमने नहीं किया था, हमने फिर भी काम करने का प्रयास किया कमलनाथ जी की सरकार में। हम फिर भी कहते हैं कि आपने जो वादा किया था उस वादे को पूरा करिए शिवराज जी। अगर हिम्मत है, 8 महीने बाकी हैं अभी, फिर ये मत कहना अब तो आचार संहिता लग गई, अब तो 6 महीने बाद होगा, अभी हिम्मत है तो अभी पूरा करिए।
Bureau report, Gramin Bharat TV.
खबरों में बने रहने के लिए ग्रामीण भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।